Hello guys, welcome to our channel homestylecooking. So आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ गर्मा गर्म समोसे की recipe. जी हाँ, इस इन सर्दियों के बरसात के मौसम में गर्मा गर्म समोसे खाने में बहुत ही मज़ा आती है। तो मैं आप लोगों के लिए आसान से recipe लेके आई हूँ जिससे आप सभी लोग इस recipe को इंजॉय कर सकें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को जाके सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे लिए हैं आठ से दस आलू, इसको उबाल लेंगे और अपने हाथों की मदद से अच्छे से इसको मैश कर लेंगे। यहाँ पे मैंने अपने हाथों की मदद से ही सभी आलूओं को मैश कर लिया है। यहाँ पे मैंने आलू मैश करके तैयार कर लिया है। मैंने यहाँ पे कढ़ाई को गरम कर लिया है। इसमें डालेंगे दो चम्मच मस्टर्ड ऑयल और इसमें जीरा, सौंफ और हींग का इसमें लगाएँगे तड़का। जब हींग चटकने लगेगी तब इसमें हम हरी कटी हुई मिर्च डालेंगे दो से तीन। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हैं। इसमें मैंने डाली है एक इंच जिंजर, आप कुटी हुई, पिसी हुई किसी भी तरह की ले सकते हैं। मैंने एक चम्मच डाली हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर। इन सभी को अच्छे से कर लेंगे मिक्स। अब मैं इसमें ऐड करूँगी जो हमने पोटैटो को मैश करके रखा था वो इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे फिलिंग को पाँच से दस मिनट लो फ्लेम पे ऐसे ही हम भूनेंगे और then इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक एंड चाट मसाला। मैंने यहाँ पे दो चम्मच चाट मसाला ऐड किया है एंड then मैं यहाँ पे ऐड करूँगी इसमें उबली हरी मटर एंड then इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे भूनते हुए। फिर से हम इसे पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे ऐसे ही भूनेंगे। यहाँ पे हमारी फिलिंग भून करके तैयार हो गई। इसमें गार्निश करेंगे हरा धनिया एंड इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारी समोसे की फिलिंग बनकर तैयार रेडी हो गई है। तो समोसे की फिलिंग तो बन करके रेडी हो गई है। तो चलिए समोसे के लिए आटा लगा लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे दो कटोरी मैदा लिया है, इसको छलनी की मदद से छान लेंगे एंड then इसमें ऐड करेंगे दो से तीन बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल। आप घी भी यूज़ कर सकते हैं। एंड then मैं इसमें ऐड करूँगी स्वाद अनुसार नमक एंड अजवाइन मैं इसमें डालूँगी। अब हम आटे में देंगे अच्छे से मोयन और थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके समोसे के लिए आटा गूँथ करके रेडी कर लेंगे। आटा ज़्यादा नरम ना गूंदें, नरम आटे में समोसे बनाने में दिक्कत होगी और क्रिस्पी भी नहीं बनेंगे, इसलिए आटे को नॉर्मल गूँथ करके रेडी करें, जैसे मटरी के लिए गूँथते हैं। यहाँ पे हमने आटे को गूँथ करके रेडी कर लिया है। इसे दस से पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। अब हम चलते हैं समोसे बनाने के प्रोसेस की तरफ। तो जो मैंने आटा लिया था एक बार उसको फिर से ऐसे ही मल लेंगे और इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ काट करके रेडी कर लेंगे। यहाँ पे इस तरीके से मैंने यहाँ पे दो से तीन लोइयाँ काट करके यहाँ पे मैं रेडी कर ले रही हूँ। अब हम चलेंगे इसको बेलने की प्रोसेस की तरफ। तो इसको थोड़ा सा लंबा गोल ना बेलकर थोड़ा सा इसको लंबा बेलेंगे। बेलने के बाद इसे चाकू की मदद से दो भागों में से डिवाइड कर देंगे। इसका हाफ़ पार्ट लेकर इसके चारों कोनों पर हम इसमें थोड़ा सा पानी लगाएँगे, जिससे ये फ्राई होने पर खुलेगा नहीं, अच्छे से चिपका रहेगा। और इसमें पानी लगाने के बाद इसको कर देंगे, इसका कोन का आकार दे के फोल्ड कर देंगे एंड then इसको ऐसे चिपका देंगे और जो हमने आलू की फिलिंग बनाकर रखी थी इसके अंदर ऐड कर देंगे। मैं यहाँ पे एक चम्मच समोसे की फिलिंग को ऐड कर रही हूँ। इस तरीके से आपको समोसे के कोन में अच्छे से फिलिंग को भर देना है एंड then इस प्रकार से इसको नीचे के भाग को ऐसे चिपकाएँगे जिससे ये खुलेगा नहीं फ्राई करते समय। इसी तरीके से हम दूसरा samosa भी बना करके रेडी करेंगे। आप देख सकते हैं कि इस तरीके से बना करके रेडी करना है। एंड then मैं दूसरा पार्ट भी इसी तरीके से लूँगी और इसके सभी कोनों पर अच्छे से पानी लगाऊँगी। पानी लगाने के बाद इसे उसी तरीके से कोन की तरह इसे फोल्ड करेंगे और इसके कोनों को इस तरीके से चिपका देंगे एंड then इसमें भरेंगे हम आलू की फिलिंग। आप जितना बड़ा samosa बना रहे हो उस हिसाब से फिलिंग को इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। एंड then filling भरने के बाद हम इसको इसी तरीके से नीचे से कर देंगे फोल्ड और अच्छे से चिपकाएँगे जिससे कि ये खुले ना फ्राई करते समय। इस तरीके से चिपका के रेडी कर लेना है। यहाँ पे मैंने दो समोसे आपको बना करके दिखाए हैं। इसी तरीके से हम सभी समोसों को बना करके रेडी करेंगे यहाँ पर।
यहाँ पे समोसे फ्राई होने के लिए रेडी हैं, सो हम इसमें डालेंगे अपने बनाए हुए समोसे। तो या एक बात हमेशा याद रखें कि आप हमेशा लो फ्लेम पे ही समोसों को फ्राई करें और समय समय पर इसे पलटती रहें। यहाँ पे मैं समोसे को डाल रही हूँ। यहाँ पे तेल बहुत ही हल्का गर्म है। अगर आप ज़्यादा तेज़ गरम तेल में डालेंगी तो इसमें स्पॉट्स पड़ जाएँगे जो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे देखने में। अगर होटल जैसा आप samosa बनाना चाहती हैं तो इसको हमेशा लो फ्लेम पे फ्राई करें और कढ़ाई हमेशा तेल से भरी होनी चाहिए, समोसे नीचे तली पे चिपके ना ताकि। इस तरीके से हम यहाँ पे samosa को फ्राई करके रेडी कर लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे समोसे हमारे गोल्डन फ्राई होकर रेडी हो गए हैं। यहाँ पे यहाँ पे समोसे फ्राई होकर रेडी हो गए हैं तो अब हम इसे अलग एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरीके से हम सभी समोसों को फ्राई करके रेडी कर लेंगे। यहाँ पे समोसे बन करके तैयार हो गए हैं। तो कैसे लगे आपको ये गर्मा गर्म समोसों की recipe? और अगर आपको मेरे ये recipe पसंद आई हो तो लाइक का बटन भी दबा दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसे लगे समोसों की recipe. और सब्सक्राइब किए हुए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब किए बगैर मत जाइएगा और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिएगा जिससे लेटेस्ट वीडियो आगे मैं अपलोड करूँगी तो आप सभी तक पहुँच सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।